ਯੁਕਰੇਨ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਦਰਮਿਆਨ ਬਦ ਤੋਂ ਬਦਤਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਹੋਏ ਭਾਰਤੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਿਸ਼ਨ ਗੰਗਾ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਭਾਜਪਾ ਮੰਤਰੀ gajendra shekhawat ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ narendra modi ਵੱਲੋਂ ਰੂਸ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਪੁਤਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਭਾਰਤੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਾਸਤੇ ਰਾਹੀਂ ਯੁਕਰੇਨ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਭਾਰਤ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ gajendra shekhawat ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਮਸਲੇ ਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਘੇਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ gajendra shekhawat ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਆਖੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਯੁਕਰੇਨ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਮਸਲੇ ਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਖੜਨ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨੇ, ਇਹ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਮੰਤਰੀ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਝ ਆਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ gajendra shekhawat ਵੱਲੋਂ, ਆਓ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ।
जो स्टूडेंट्स वहां से लेकर आए जा रहे हैं, मनीष तिवारी के स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं सर?
देखिए, मुझे लगता है कि ये राजनीति का विषय नहीं है। ये समय है कि जब हम ऐसे सारे जो पीड़ित हैं, जो लोग पंजाब में, जो लोग पूरे देश भर में, पंजाब से भी और पूरे देश भर के स्टूडेंट्स यूक्रेन में फंसे हैं और युद्ध की विभीषिका को झेल रहे हैं, ये समय है कि हम सबको ऐसे सारे बच्चों के साथ में और उनके परिजनों के साथ में खड़े रहना चाहिए ताकि उनका भी संबल और भरोसा बना रहे। जिस माँ बाप की बच्ची या बेटा या बेटी ऐसे युद्ध के हालात में कहीं फंस जाए, निश्चित रूप से उसको चिंतित होना उसका स्वाभाविक भी है। और माननीय प्रधानमंत्री जी का आज नहीं, इससे पहले भी पिछले 7 साल में जब कभी भी ऐसी परिस्थितियां बनी, चाहे देश के किसी भी, दुनिया के किसी भी देश में, यमन में बनी होगी, किसी भी परिस्थिति बनी होगी, उन सभी जगहों पर माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्वयं आगे से लीड लेकर के कि हर एक भारतीय सुरक्षित अपने घर तक पहुंचे, इसकी व्यवस्थाएं की है। कोरोना की आपदा के समय में भी वंदे भारत दुनिया का सबसे बड़ा रिपेट्रिएशन प्रोग्राम चला था और आज यूक्रेन में से भी सबसे ज़्यादा रिपेट्रिएशन किसी एक जगह देश के स्टूडेंट कम्युनिटी का, डायस्पोरा का हुआ है, वो भारत का हुआ है। भारत के लगभग 2500 से ज़्यादा बच्चे वापस अपने घर लौट गए और आने वाले 2-3 दिनों में जिस तरह के ऑपरेशंस चल रहे हैं, सिर्फ एक ईस्टर्न <coughs> यूक्रेन का जो हिस्सा जहां एक्टिव वॉर चल रहा है, वहाँ के लोगों को निकालने के लिए, वहाँ फंसे हुए बच्चों को निकालने के लिए प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कल भी रात को पुतिन साहब से बातचीत की है, उन्होंने यूक्रेन में भी बात की है और उन्होंने बात करके कि एक सेफ पैसेज हमारे बच्चों को मिले ताकि हम अपने लोगों को निकाल सकें। और मुझे पूरा विश्वास है कि ये भी अगले 2-3 दिन में ये स्थिति भी सुलझ जाएगी।
ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜੋੜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ?
देखिए, मैंने पहले भी कई बार कहा है, न ऐसा कोई विचार है, न ऐसी कोई चर्चा है, न ऐसी कोई संभावना है।
फीडबैक क्या मिला गजेंद्र जी? आपने बहुत देर बैठक की है, क्या कह रहे हैं लोग?
बहुत पॉजिटिव है। सभी लोगों ने अपने कार्यकर्ताओं को जिन्होंने नीचे काम किया उन सब का अभिनंदन किया। राष्ट्रीय नेतृत्व ने जिस तरह से मेहनत की, आधी आधी रात तक हमारे जो है सीनियर लोगों ने जिस तरह से काम किया, उन्होंने सब ने उसका आभार व्यक्त किया है। और सभी लोगों ने मिलकर के जिस तरह से चुनाव लड़ा और एक उत्सव के माहौल में चुनाव लड़ा, और जो जिस तरह की परिस्थितियां बनाई गई थी पंजाब में, जिस तरह के हालात बनाए गए थे और ये कल्पना की जाती थी कि पंजाब में भारतीय जनता पार्टी के लोग शायद पिंड में जा भी नहीं पाएंगे, इतने सारे अनुभव में कहीं एक आध जगह को छोड़ करके बाकी कहीं भी ऐसा रेजिस्टेंस नहीं रिपोर्ट किया गया कि जहां उनको इस तरह के प्रतिरोध गतिरोध का सामना करना पड़ा। मुझे लगता है कि ये इस बात का परिचायक है कि ये जो परिस्थितियां भारतीय जनता पार्टी के विरोध में बनाई गई थी, ये अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट से बनाई गई थी। लोग आज भी narendra modi जी के प्रति देश को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने जिस तरह से काम किया है उसके प्रति अत्यंत सद्भाव रखते हुए बीजेपी के साथ में खड़े होने को तैयार हैं।
क्या लगता है कुछ समय क्या कुछ
ਬੀਬੀਐਮ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਲਗਾਤਾਰ ਭਖ ਰਿਹਾ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜੋ ਠੀਕਰਾ ਉਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਸੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ
क्या कहा?
बीबीएमबी
ਬੀਬੀਐਮ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ।
मैंने पूरे विस्तार से अभी बीबीएमबी के बारे में बात की है भैया।
अधिकारियों की तो आपका ही मामला।